स्पिकर साह, पार्ती रेसलर विनेश फोगाट पेरिस ओलम्पिक की स्पर्दा से बाहर होने पार एक वक्तव्य देना चाहता। पार्ती रेसलर विनेश फोगात को तई केटेगरी में ज्यादा वजन 100 ग्राम होने की वज़ा से पेरिस ओलंपिक से बाहर होना पड़ा है विनेश 50 केजी की केटेगरी में खेल रही थी इस परदा के लिए विनेश का वजन 50 किलोग्राम होना अनिवारे था UWW के नीमों और विनीमों के अनुसार सभी प्रतियोगिताओं के लिए सब्बंदिच स्रेणी के लिए प्रतिक सुबह वजन माप का आयूजन किया जाता है अनुचेद अग्यार के अनुसार यदि कोई एथलिट वजन माप प्रत्थम अत्वा दियुती में भाग नहीं लेता है अत्वा असफल हो जाता है तो उसे प्रतियोगिता से बाहर कर दिया जाता है और बीना किसी रेंग के अंतिमस्तान पर रखा जाता है साथ अगस्ट दोजार चोविश को पच्चास किलोग्राम महिला कुस्ती के लिए वजन का निद्धारण साथ बज़ के पंद्र मिनिट और साथ बज़ के तिस मिनिट पेरिस समय के अनुसार रेपोचेज और फाइनल में भाग लेने वाले पहलवानों के लिए किया गया थ पार्ति ओलंपिक संग ने आंतराष्टि कुस्ति संग से कड़ा विरोध भी दर्ज किया है नेशनल पार्ति ओलंपिक संग की अध्यक्षा पीटी उशा भी अभी पेरिस में है प्रदान मंत्री जीने स्वयम उसके साथ बातचित करके उचित कार्यवाही करने के लिए उच 50 केजी रैस्लिंग ओलंपिक में फार्थ ने वाली पहली भारति महिला रैस्तर बनी सेमी फार्थ में हुन्होंने क्यूबा की पहलवाद गुजमान लोपेजी को और प्रीपिसाना लिवाच और प्री प्रिक ओर्ट पार्थ फार्थ में वर्ड चैंपिन जापान की युई सुसाकी को 3-2 से माद दी थी उन्हें बुधवार 7 अगस्ट की रात करिब 10 बजे गोल्ड मेडल के अमेरिकी रैसलर सारा एन हिल्डर ब्रांट से मुकाबला करना था जहां तक उनकी तैयारी है तो सहायता का प्रश्ण है पारत सरकाने विनेश फोगात की उनकी आवशक्ता के अनुसार हर संबो सहायता प्रदान की है उनके लिए पार्सनल स्टाप भी नियुक्त किये गए है जो अपने क्षेत्र के विशशग्य है उनके साथ हंगरी के विख्यात कोच ओलेर अकोस और फिजियो अर्श्विनी पार्टी हमेशा रहते हैं इनको ओलंपिक के लिए इनक स्टाप जैसे विबिन स्पारिंग पार्टनर्स स्टेंथ और कंडिशनिंग विशशग्या के लिए वित्ती सहायता प्रदान की गई जिसका वीवरन इस प्रकार है ओलेर अकोच कोच के रुप में उसके साथ थे वैंड पैट्रिक लॉंबार्ड स्टेंथ और इनको पेरिस ओलम्पिक चक्र के लिए कूल 70,45,775 की वित्ती सहायता दी गई है जिसका वीवरन इस प्रकार है स्पेन के ग्रेट पिक्स में भाग लेने के लिए वित्ती सहायता साथी 3 जुलाई से 13 जुलाई 2024 दस दिन तक मेडरिट स्पेन के आंतराश्टी प्रशिक्षन शिवीर के लिए अतिरिक्त वित्ती सहायता इसके अलावा फ्रांस के बुलाउन सुमेर में पूर्व ओलम्पिक प्रशिक्षन शिवीर के लिए अतिरिक्त सहायता की है 2024 आंतराश्टी कुस्ति संग सेकंड रेकिंग सीरीज में 6 जुन से 9 जुन 2024 चार दिन तक बुड़ा प आंतराश्टी प्रशिक्षन शिवीर के लिए अतिरिक्त सहायत स्टाप के लिए वित्ती सहायता की है स्टैंथ और एर कंडिशन कोच मिस्टर वाई ने पैट्रिक लॉंबाड के लिए टाटा ओलम्पिक सेंटर हंगरी में 10 जुन से 21 जुन 2024 ग्यारा दिन तक आंतराश्टी प्रशिक्षन शिवीर में भाग लेने के लिए भी वित्ती सहायता की है 13 जुलाई 2023 से 16 जुलाई 2023 चार दिन तक बुड़ा पेश्ट हंगरी में फौर्थ रेंकिंग सिरीज में भाग लेना और 10 से 16 जुलाई 2023 16 दिन तक बुड़ा पेश्ट हंगरी में प्रशिक्षन शिव से 312-2022 तक प्रश्रिक्षन के लिए वित्ती सहायता दी है उनके रिहायब प्रकिर्या के लिए आवश्यक उप्तर खरीदने के लिए भी वित्ती सहायता की गई है 2020 टोक्तियो ओलम्पिक चक्र में 1.1398.224 रुप्य का आर्थिक सहयोग उसको किया गया था 224 पेरिस ओलम्पिक चक्र में भी टार्गेट ओलम्पिक पॉडियम स्कीम में 53,35,746 और वार्शिक ट्रेनिंग अवन्स पर्धा केलेंडर में 17,10,000 पूल मिला के 17,45,775 रुपया हमारे खेलाडी को आर्थिक सहायता करके उसको सक्षम करा गया झाल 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 झाल